अस्सलाम वालेकुम my dear student. हम chapter number five Thank You Lord की comprehension कर रहे हैं। What does it mean, इन अल्फाज के क्या मानी हैं? आज हम वर्ड मानी देखेंगे, मुश्किल अल्फाज के मानी देखेंगे English और Urdu में। प्रेज, प्रेज कहते हैं to say nice things about somebody, किसी के बारे में अच्छी बात कहना। जब हम किसी के बारे में अच्छी बात कहते हैं तो हमें बहुत पसंद आए तो हम क्लैपिंग भी शुरू कर देते हैं, और Urdu में इसको कहते हैं तारीफ़ करना। हमें सिर्फ अल्लाह, जैसे हमने शुरू में भी पढ़ा था सबक में, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब तारीफ़ें और शुक्र अल्लाह ही के लिए है। हाइड, हाइड का मानी है to put or keep out of sight, नज़रों से दूर कर देना, छुपाना, हाइड। फिर है फियर, फियर कहते हैं बी अफ्रेड ऑफ, खौफ, किसी से डरना। An unpleasant emotion caused by pain or harm, एक तकलीफ दे जज्बा हमारे चेहरे पे आ जाता है जब हमें तकलीफ होती है या कोई हमें आ, दुख पहुंचाता है। आंसू भी हमारे निकल आते हैं, हमारे दांत भी बजना शुरू हो जाते हैं, इसको Urdu में खौफ कहते हैं, फियर। फिर है कमांड, कमांड मानी an order given to a person, order हुक्म देना किसी आदमी को, ठीक है, Urdu में हुक्म देना, कमांड। फिर है क्रॉल, आपने बच्चे को देखा होगा चलते हुए, an act of moving on your hands and knees, चलने का अंदाज जिसमें आप अपने हाथ और घुटने इस्तेमाल करते हैं, इसको क्रॉल कहते हैं और Urdu में इसको कहते हैं रेंगना। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन है Fil in the blanks with the correct options. हमने अभी जो पोएम पढ़ी है उसके हिसाब से हमने करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। फर्स्ट जो है वो है Thank You Lord is a poem by, author का नाम पूछा गया है, Sylvia Plath, Mary Fairchild, Mary Oliver और क्रिस्टीना रोजेटी। तो हमने पढ़ा था कि इसका जो पोएट है उसका नाम है मैरी फेयर चाइल्ड, ठीक है। नेक्स्ट है the poet is talking to God, a friend, a sister, a brother. तो हमने देखा था the poet is talking to God, वो अल्लाह से बातें करती है। और हम पहले सबक में देख चुके हैं अल्लाह से हम कैसे बातें हैं। हम नमाज पढ़ के अल्लाह से अपना ताल्लुक जोड़ सकते हैं। फिर हमें उठते बैठते अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह के अल्फाज कहने चाहिए। फिर हमें अल्लाह की किताब है ये, इसको पढ़ के हम अल्लाह का शुक्र अदा कर सकते हैं। हमें तरीके बताती है ये कि हम शुक्रगुजार बंदे कैसे बन सकते हैं। तो My dear student, रोज़ तीन आयात तर्जुमे के साथ पढ़ना अपनी हैबिट बना लें, अपनी आदत डाल लें कि आपने हर सूरत में कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ना है। फिर बेशक दिलों का इत्मीनान अल्लाह की याद में है। ज़िक्र करने की, जब आप सीढ़ियाँ चढ़ें तो अल्लाह अकबर कहें, कोई अच्छी चीज़ नज़र आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहें, अल्लाह अकबर कहें, सुबहान अल्लाह कहें, तो आपके दिलों को इत्मीनान नसीब होगा। क्योंकि अल्लाह ताला कहता है तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद करूँगा, तुम मेरा शुक्र अदा करो और मेरी नाशुक्री मत करो। तो अल्लाह तो रब्बे कायनात है, क्या हम नहीं चाहते कि अल्लाह हमें याद रखे? इस दुनिया में भी हमारे सारे काम अल्लाह की मदद से ही होते हैं और आखिरत में तो हमें ज़रूरी अल्लाह अपने उन लोगों में शामिल कर ले जो जन्नत में जाने वाले हैं। फिर अल्लाह ताला कहता है और तुम्हें अजाब देकर क्या करेगा, तुम शुक्रगुजार बन जाओ और ईमान ले आओ, और अल्लाह हर हक का कदर शनास है, हर अमल का खूब जानने वाला है। अगर हम अल्लाह को याद करेंगे, शुक्रगुजारी करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह हमारे से हमारे गुनाह दूर कर देगा। The poet starts her day in the at dash evening, afternoon, morning और नाइट। तो poet starts her day in the morning. हम भी अपना सुबह का आगाज़ मॉर्निंग से ही करते हैं और फजर की प्रेयर मॉर्निंग के वक्त ऑफर करते हैं। The poet will help her dash in friend dash in need. तो सिस्टर्स है, पेरेंट्स हैं, कज़न्स एंड फ्रेंड्स हैं। सिस्टर्स बहनों को कहते हैं, पेरेंट्स वालदैन को, कज़न्स चचा ताया के बच्चे और फ्रेंड्स दोस्त। A friend in need is a friend indeed. असल में दोस्त वही हो जाता है जो मुश्किल में काम आए। तो the poet will help her friends in need. ठीक है, आप भी अपने दोस्तों के साथ उनके काम आया करें। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।